हेलो दिर स्टुडेंट्स बुड मॉर्णिंग नमस्कार रादे रादे स्वागत है सबका एक बार फिर डीपीज की ऑनलाइन क्लास में जैसा आप सब को मालूम है मैं हमेशा आपके लिए इपीज की क्लास लेकर आता हूं उसी प्रकार प्रकार क्लास पर के लिए एनवर्मन की क्लास लेकर करके वापस आगया हूं उमीद करता हूं आप भी मेरे साथ में बिना देरीके पढ़ाई करने के लिए पैंट गए होगे, डबुक निकालना, EBS की, पेज नमबर 30 निकालना, नोटबुक निकालना, पैंट पैंसिल निकालना, क्योंकि आज हमारे को पेज नमबर 30 पर कुशन आश्वर करने हैं, इस कारण से आपको मेरी साथ साथ में करना पड़ेगा तो, बुक से ज़्यादा जरूरी नोटबुक है, दिको कल हमने क्या पड़ा था, जो चैप्टर बचावा था हमारा वाटर फॉल्यूशन, उसके बारे में पड़ा, आज पहले तो थोड़ा सा चैप्टर रिवाइज करवा देता हूँ, लेट्स रिकॉल पड़वा कर, ताकि कलिकंग वासिंग कलीनिग, देता जरूरी आज जरूरी मनव जिवन को जलकी आवन शिकता हिक वासिंग क्लीनिग, नहाने के लिए सफाई करने के लिए रिकॉल पड़ा घोलार खाला है क specialty जानवलब कू के लिए नहाने के लिए ये ख Ones लेकिन जानवर या तो पानी पिएगा या पानी से नहाएगा इस दो चीजों के लिए जरुद पोदों को खाना बनाने के लिए जलकी आप सकता होती है जो पोदे होते हैं प्लांट्स होते हैं उसको खाना बनाने के लिए पोदों की जरद होती है खाना बनाने के लिए पानी चाहिए पोदों को रेल जो होता है वो पानी का में सोर्स होता है हमने water के sources बढ़ेते तो water का main source होता है rain यानि बारिस we should not pollute water हमें पानी को प्रदुसित नहीं करना चाहिए और we should not waste water हमें जल को प्रदुसित नहीं करना चाहिए एक तो जल को pollute यानि प्रदुसित नहीं करना चाहिए एक वेस्ट यानि बरबाद नहीं करना चाहिए जल को तो जल को ना तो बरबाद करना चाहिए और जल को ना ही पर्णूसित करना चाहिए अब आगे देखो Q-Sन आशर करने है नोर्भूम निकालना और लिकना exercise E-X-E-R-C-I-E-C पहला Q-Sन पहले से ए नमबर लिखावा है O-R-A-L Oral Q-Sन Oral का मींस ऐसे तो होता मौखिक प्रस्न हिंदी में इसको क्या कहते हैं? मौखिक प्रस्न मौखिक प्रस्न का मींस सिरब बच्छे को पूछने वाले ही होते हैं, लिखने वाले ही नहीं होते हैं पड़ आप ऐसे ही स्टूडेंट नहीं हो कि आपको एक बार बताने से याद हो जाते हैं आपको पांच बार लिखना पड़ेगा तब जाके याद होगा इस कारण से आपको नोट बुक में करवाया जाता है नोट करूँगा मैं पहला Q-Sन What is the main source of water? What is the Man source of water What is the main source of water यानि की जलका मुख्य सुरूत क्या है? देखो अभी हमने पड़ा था अभी जब मैं आपको चैप्टर रिकॉल करवा रहा था तभी हमने पड़ा था और इसका आंस्वर आपको आना चाहिए अगर आपको इसका आंस्वर नहीं आता है आप मेरे सामने होते तो मैं आपको ऐसा स्लैप मारता एक की आपका गाल सूज जाता लेकिन आप मेरे सामने नहीं हो मैं आपको मार नहीं सकता मैं आपको पीट नहीं सकता बट आपको आंस्वर लिखना है आपको अनेस्ली इमान दारी पर रहना है आपको याद होना चाहिए आपको याद होना चाहिए कि अभी मैंने chapter का revise करवाया था तभी विड़ा chapter recall पड़ा जाता है क्योंकि कम से कम chapter recall में जो भी 4-5 line दे रखी होती है उस 4-5 line में से 3 line तो ऐसी होती 100% कि किसी ना किसी question का answer होगी वो तभी chapter recall दिया जाता बागी क्यों दिया जाता है ऐसे ही थोड़ी दिया जाता है अगर 5 lines दी रखी होती है chapter recall में तो समझ लेना 3 line तो आपके question का answer होगी किसी ना किसी question का answer होगी और यह question का answer आपको उसी में मिलता है देखो 4 number की line जो अभी हमने पड़ी थी उसमें लिखावा है आरे आयना rain is the main source of water rain is the main source of water तीसरी line में क्या लिखावा है बारिस जो होती है जल का मुख्य स्रोध होती है rain is the main source of water बारिस जल का मुख्य स्रोध होता है क्या होता है जलका मुक्नक्य स्रोफ बारिश होता है वर्सा होती है बागी पानी कहा से आता है अब प्रत्वी पर पानी बार्स वर्सा सी आता है बίνा वर्सा से कहां आएगा गई से नहीं आएगा तो पहले question का आंसर यह हुआ अब दूसरा question डूसरा क्या है वाई इस वाटर इंपॉर्टेंट फॉर्ठיं फॉर्म का लिवाई का मिश्यों इज यानि है वाटर यानि जल, इंपोर्टन यानि महतोपून, फॉर के लिए फार्मर्स यानि किसान या किसानों, एक किसान होता तो फार्मर, बहुत सारे किसान होते तो फार्मर्स, तो किसानों के लिए जल महतोपून क्यों है, फार्मर का मिस किसान होता है, तो किसानों के लिए जल क्यो फसलें उगाता है उस फसलें को सिंचित करने के लिए सिचाई करने के लिए फसलों की सिचाई करने के लिए किसान को पानी की आवसकता होती है जो रेइन होता है, वो मुक्य शुरूद होता है, वो हमारे लिए इंपोर्टेंट होती है, और हिसानों के लिए चाहिए पासको आधकोण है, वो अपने फसलों को पानी देता है, यह तो मैं फुसनों को पानी चाहिए इसलिए तो आंसर क्या लिखोगी दो लिखो वाटरी को वाटरी जा इंपोर्टेंट फॉर फार्मर्स बिकॉज क्योंकि इट वाटर दा क्रॉप्स दा फिल्ट इट वाटर इट वाटर दा क्रॉप्स इट वाटर दा क्रॉप्स इन दा फिल्ट यानि खेतों में फॉसलों को पानी देता है यह खेतों में जो फसले हुगाए जाती है किसान के द्वारा उसको पानी देता है इस कारण से पानी किसान के लिए इंपोर्टेंट है आप से क्रिशन में यही कुछ आथा कि किसानों के लिए पानी इंपोर्टेंट क्यों है इही जल खेतों में फसलों को दिया जाता है इस कारण से हमने ये आंस्वर लिखा है समझ आई ना मेरी बात कि मैं क्या कह रहा हूं इस प्रकार से आज की जो हमारी क्लास है और इस क्लास में हमने दो क्यूशन किये हैं और यह दो दोनों आप सो SW में करना है Homework में क्या करना है Oral क्यूशन लिखना Oral क्यूशन में Number 1 लिखना पहला वाला क्यूशन उसका answer मैंने लिखा है फिर Number 2 वाला लिखना उसका answer भी मैंने लिखा है और इस प्रकार से यह Homework आपको करना है आगे और क्यूशन है देखो B Multiple Choice है C True False है D Philinda Blanks है D Answer in One Word है यह क्यूशन हम आगे हमारी आने वाली क्लासों में डिटेल से करने वाले है ज़्यादा जल्दी मैं नहीं करना चूँगा क्योंकि अभी हो सकता है कि मैं 2-3 मिनट और लूँ और एक और क्यूशन आपको complete करवा सकता हूं B वाला पूरा करवा सकता हूं लेकिन मुझे पता है अनलाइन क्लासों यह है क्या पता बचे को इतना जल्दी जल्दी पढ़ाया हूँ समझ में आ जाएगा ऐसा नहीं हो सकता इस कारव से बहुत धीरे धीरे पढ़ाता हूं इतना हो सकता हूं ज़्यादा जल्दी मैं नहीं करता हूं क्योंकि हमारे को ज़्यादा जल्दी नहीं करनी हमारे को अच्छा पढ़ना है अच्छे डंग से पढ़ना है अच्छे तरीगे से पढ़ना है क्योंकि यह online class है इस प्रकार से यह जो पहला question था what is the main source of water जल का मुख्य सुरूद क्या होता है तो answer why rain is the main source of water कि जल का मुख्य सुरूद वर्षा होता है दूसरा question भी क्या था why is water important for farmers किसानों के लिए पानी क्यों मैत्पूर्ण होता है तो हमने आच पर लिखा water is important for farmers किसानों की लिए पानी important होता है because यानि क्योंकि it water यानि यहाँ जल the crops in the field यहाँ जल खेतों में फसलों को दिया जाता है यहाँ जली खेतों में फसलों को दिया जाता है इस कारण से यह important है इस प्रकार से यह 31 page number जो है उन वाले वो क्यूशन जो है हम कल की class में करने वाले है तो बढ़ा आपको ऐसे ही पढ़ते रहना है तो कि पता नहीं है विद्याले कब खुलने वाले स्कूल कब खुलने वाले अभी तक बिटा 11-12 की स्कूल नहीं खुले तो आप तो सबसे चोटे बचे हो आपका नंबर तो सबसे लास्ट में आएगा तो आपको जरिया नहीं है पढ़ने खारा न तो आपको ये कुश्षं कर लेना है आजका जो भी ब्लैक बोर्ड पर किया वा है फिर कल हम आप वापस आपकी क्लास लेकर आएगे तब आगे वाले क्यूशन आपको करवाएगे चिंता करने की बात नहीं है बहुत धिरे-धिरे तरीके से हम पढ़ रहे हैं उमीद करता हूँ आपको सारी चीज़ां समझ में आ रहे होगी कल वापस मिलते हैं अगली क्लास में अब आपसे विदा लेता हूँ और तब तक के लिए भगवान से प्राधना करूँगा आपको स्वस्थ रखें आपके परिवार को स्वस्थ रखें खुश रहें, मस्त रहें, तंदुरस्त रहें भाई भाई, वाई भाई, वाई भाई, थैंक यू